नमस्कार, आप देख रहे हैं पंचायती राज न्यूज और मैं हूँ आपके साथ कंचन।
डिंडोरी जिले के करंजिया जनपद पंचायत के अंतर्गत ग्राम पंचायत उमरिया का ये मामला है, जो कि बार बार यहाँ पर भ्रष्टाचार की शिकायतें होती हैं, परंतु कोई कार्रवाई नहीं होती। लोग परेशान हैं अपनी मूलभूत सुविधाओं से और यहाँ पर ग्राम पंचायत उमरिया के सचिव खुलकर भ्रष्टाचारी से बाज नहीं आ रहे हैं। लोगों की शिकायतें तीन मार्च 2021 को जन सुनवाई जिला कलेक्टर महोदय को किया गया, जिसके लिए उनके द्वारा जनपद पंचायत करंजिया सीईओ को कार्रवाई करने को बोला। उसके बाद जांच करने के लिए उन्होंने एक टीम भी गठित की। विजेंद्र सारीवान उपयंत्री, अशोक कुड़ापे अतिरिक्त कार्यक्रम अधिकारी, परशुराम धुरैया पंचायत समन्वयक अधिकारी, जन सुनवाई के तहत प्राप्त आवेदन ग्राम पंचायत उमरिया की जांच कर प्रतिवेदन प्रस्तुत करने को कहा गया था। ग्रामीणों से जानकारी मिली है कि अभी तक कोई जांच नहीं की जा रही है और मामले को दबा दिया गया है, जबकि सरपंच सचिव की चरम सीमा दिनों दिन भ्रष्टाचारी को बढ़ावा दे रही है। लोगों से जानकारी मिली है कि यहाँ एक सड़क को तीन तीन बार तक टीएस करके वहां का पैसा निकाला गया, जबकि रोड अभी तक नहीं बनी है। लोगों का कहना है कि यहाँ पर मरे हुए व्यक्ति के नाम से भी जॉब कार्ड में हाजिरी चलाया जाता है। इस तरह से यहाँ बहुत बड़ी समस्या है, जो कि ग्रामीण कार्रवाई के लिए परेशान हो रहे हैं और शासन प्रशासन इस पर शांत होकर बैठे हैं। और जिसे निगरानी के लिए कार्य दिया गया है वो अपने लेन देन करके साठगांठ और निराकरण करने से हीला हवाला इस तरह लोगों को गुमराह किया जा रहा है, जबकि पाँच महीने हो चुके हैं, अब तक कार्रवाई हो जाना चाहिए थी। कहीं ना कहीं शासन प्रशासन की बहुत बड़ी कमियां हैं, जो आम ग्रामीणों को इसकी खामियाजा भुगतना पड़ रहा है। यहाँ पर लोग परेशान हैं और इनकी सुनने के लिए कोई तैयार नहीं है। यहाँ तक कि अभी यहाँ की रोडों की स्थिति ऐसी है कि लोगों को पैदल चलने में भी परेशानी उठानी पड़ रही है। इस तरह पर ग्रामीणों से जानकारी मिली है कि यहाँ पर आए दिन भ्रष्टाचारों का अंजाम दिया जाता है, जबकि शासन प्रशासन इन पर कोई कड़ी कार्रवाई नहीं करना चाहती, जिसका खामियाजा आम लोगों को भुगतना पड़ता है।
क्या नाम है सर आपका?
सर मेरा नाम चुन्नीलाल रसिया है, वन ग्राम कुटेली दादर से हूँ मैं, ग्राम पंचायत उमरिया।
क्या है पूरा मामला सर?
सर इसमें मामला ये है, हमने दो तीन दो हज़ार इक्कीस को हमने कलेक्टर के पास गए थे तो उसमें निराकरण के लिए तो लेकिन आज तक कोई निराकरण नहीं हो पाया।
जी। हम्म।
और वो रोड रोड जो बनी है अपने पंचायत में, वो एक रोड को तीन तीन बार स्वीकृति करके सरपंच सचिव के द्वारा उस वहाँ के पैसे को पूरा निकासी करके पता नहीं क्या कर डाले।
जी। और सरपंच सचिव से बात करने में क्या बोल रहे हैं वो?
और यही आश्वासन देते हैं कि बनेगा बनेगा करके।
अच्छा तो कितना दिन से ये अभी तक बोल रहे हैं वो?
वो सर मार्च से अभी तक के ये कहना चाहिए अपने चल रहा है अगस्त, आज तक कोई काम नहीं हुआ है सर।
आ, सरपंच सचिव कौन है यहाँ पर?
यहाँ हनुमतिया बाई सरपंच हैं, बहादुर अट्टी सचिव हैं।
जी जी सर ठीक।
क्या नाम है सर आपका?
रोशन सिंह पंद्राम नाम है।
जी ग्राम पंचायत?
ग्राम पंचायत उमरिया, जनपद पंचायत करंजिया।
क्या परेशानी है सर यहाँ पर?
परेशानी यह है कि हम लोग इकट्ठे हुए गांव वाले,
जी।
उसके बाद हम लोग परेशानी देखे, फिर हमने इस परेशानी को पंचायत में बताया, पंचायत में सुलझाया नहीं गया।
जी। जी।
उसके बाद हम लोग जन सुनवाई कलेक्टर के पास गए दो मार्च 2021 को।
जी। जी।
उसके बाद कई विभिन्न प्रकार की समस्याओं से कलेक्टर को अवगत कराया गया। हमारे गांव में एक रोड है, सीसी रोड, उसको तीन तीन चार चार बार स्वीकृत कराया गया सरपंच सचिव द्वारा, और वो राज रोड आज तक नहीं बनी है। और दूसरी बात ये है, एक लेडीज़ है जो आज से पाँच साल पहले उनकी मृत्यु हो गई है, उनके नाम से भी मस्टर चलाया जा रहा है, उनके नाम से भी पैसा आहरण किया जा रहा है, वो भी मजदूरी कर रही हुई है, मरी हुई व्यक्ति।
जी।
और दूसरी बात ये है, यहाँ पर लोगों को पता नहीं चलता है, वो दस साल पहले मर जाता है, उसके बाद उसके नाम का मेड़ बंधान भी स्वीकृत कराते हैं सरपंच सचिव, और उसके नाम से कार्य किया जाता है। और उमरिया में बड़ा टोला के नाम से एक रोड स्वीकृत हुई है, जो रोड बन के तैयार हो गई कागज़ों में, वो आज तक वो रोड का पता नहीं है कहाँ बनी है, कैसे बनी है, इसका हमको कोई जानकारी नहीं है।
तो इस तरह से जैसे आपने फिर कलेक्ट्रेट से जो आवेदन दे के आया था जन सुनवाई में तो उसका कोई कार्रवाई हुआ सर फिर?
जी। आज तक तो अभी कार्रवाई नहीं हुआ, पर कलेक्टर महोदय जी ने एक प्रतिवेदन या जांच के लिए टीम गठित करने को या सीओ साहब को बोला था, वो टीम गठित भी हुई है। उसके बाद आज तक कोई जांच नहीं हुई हुई है। जो टीम गठित हुई है वो समन्वयक सर जी हैं, जो भी हैं, उनने आज तक मेरे से ना गांव वालों से पूछा, ना उनने जांच की, ना सरपंच सचिव के पास वो आए। मैं पूछना चाहता हूँ, क्या ऐसा क्या है कि पंचायत और सीओ जन ये सचिव और सरपंच की मिली भगत से काम हो रहा है, क्या हो रहा है, ये वो खुद बताएंगे।
तो क्या इस मामले को दबा दिया गया है क्या जनपद पंचायत के माध्यम से?
जी, अब दबा ही दिया गया है, मार से अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हो रही, ना जांच हो रहा है, ना उसका निराकरण हो रहा है, तो दबा दी गई होगी। और सब मिले लोग हैं इसमें, और सब जनता को बेवकूफ़ बना रहे हैं और पैसा आहरण कर रहे हैं पब्लिक का।